Hi welcome to my channel. चलिए क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व सॉल्व करते हैं। तो ध्यान समझिएगा, Ravish sold his motorcycle to Vineet at a loss of 28%। तो रवीश जो है बेच देते हैं मोटरसाइकिल अपना Vineet को, और वो भी 28% Loss पर, ठीक है। तो Vineet क्या करते हैं, वो स्पेंड करते हैं रुपीज सिक्सटीन हंड्रेड एटी रुपीज, ठीक है, ऑन इट्स रिपेयर्स। मतलब ये जो Vineet को मिला है Rahul Ravish से, उस मोटरसाइकिल में थोड़ा सा स्पेंड करके सिक्सटीन हंड्रेड एटी रुपीज़ जो है खर्च करके रिपेयर करवाते हैं, ठीक है। रिपेयर करवाने के बाद सोल्ड द मोटरसाइकिल, अब उसे बेच देते हैं मोटरसाइकिल को किसको, Rahul को, फॉर रुपीज़ 35,910। तो अब इतने रुपीज़ में फिर से Rahul को बेच दिया जाता है। Rahul एक दूसरा आदमी है, तीसरा आदमी है ना, thereby making a profit of 12.5%। तो Vineet को Profit हो जाती है 12.5% का। Find the cost price of the motorcycle for Ravish. तो रवीश जो है जितने में वो खरीदा था रवीश ने उस मोटरसाइकिल का, उसका बताइए कॉस्ट प्राइस कितना हुआ। तो यहाँ पे करना क्या है कि पहले जो भी ये लिखा हुआ है ना, थोड़ा सा इसको सिंपल कर देते हैं एक डायग्राम बना करके, ठीक है। तो ध्यान दीजिएगा यहाँ पे तीन लोग हैं, रवीश है, Vineet है, पहला पर्सन है रवीश, दूसरा है Vineet और तीसरा है Rahul, ठीक है। इन तीनों को हम यहाँ पे पहले बना देते हैं। तो यहाँ पे हो जाएगा रवीश, ये हो गए आपके रवीश, ठीक है, फर्स्ट पर्सन। उसके बाद ये जो है सेल करते हैं किसको, Vineet को, तो यहाँ हो गए सेकेंड पर्सन Vineet. उसके बाद थर्ड पर्सन है आपके Rahul, Rahul को सेल कर देते हैं Vineet. अब यहाँ पर समझिएगा ध्यान से, Rahul Ravish जो है जब मोटरसाइकिल खरीदे होंगे तो उनका कुछ सीपी होगा, है कि नहीं। तो इनका सीपी यहाँ पर कुछ होगा, और जब बेचेंगे ये Vineet को तो इनके लिए कुछ एसपी होगा, वो Loss पे बेच रहे हैं ना, एसपी जो बेच रहे हैं वो कितने पे बेच रहे हैं, 28% के Loss पे बेच रहे हैं, तो वो एसपी हो जाएगा। और जो भी रवीश का एसपी होगा वही एसपी Vineet के लिए क्या होगा, सीपी होगा, क्योंकि वो खरीदेंगे उसी पे ना जिसमें जितने पर रवीश जो है बेचेंगे, है कि नहीं। अब जो है Vineet सीपी पे खरीदे हैं तो सीपी जो भी होगा Vineet का, उसके बाद ये बढ़ा करके 12.5% Profit पर बेच दिए Rahul को, तो इनके लिए Vineet के लिए हो गया वो एसपी। तो जो Vineet के लिए एसपी होगा वही Rahul के लिए सीपी होगा। अब Rahul क्या करते हैं, अब Rahul जाने, क्योंकि इनकी बात तो हम यहाँ पर करेंगे नहीं, इनकी बात यहाँ पे हो ही नहीं रही है, हम यहीं पर फाइंड कर लेंगे इधर ही। अब इतना समझ गए। अब देखिए ध्यान से, सीपी यहाँ पर रवीश का पूछ रहा है, find the cost price of the motorcycle for Ravish. Ravish के लिए कॉस्ट प्राइस क्या होगा मोटरसाइकिल का, तो यहाँ पर रवीश का जो ये सीपी है यही पूछ रहा है, तो इसी को हम मानेंगे एक्स, ठीक है। तो हम यहाँ पर सॉल्व करना स्टार्ट करते हैं। सॉल्यूशन, तो पहले हम मान लेते हैं कि Ravish का जो सीपी है वो एक्स है। Let let the cost price of the motorcycle for Ravish be X rupees. तो यहाँ पे क्या माना, देखिए यहाँ पे इस डायग्राम में हर चीज है, तो यहाँ पे हमने सीपी में क्या मान लिया, एक्स रुपीज, किसके लिए, Ravish के लिए, ठीक है। अब जो है Ravish क्या करते हैं, सेल करते हैं, मतलब एसपी अब निकालेंगे हम लोग Ravish का। तो जो एसपी होगा Ravish का वो क्या होगा, तो यहाँ पर हम इसकी बात करते हैं। So SP of Ravish, SP of नहीं, SP for, SP for Ravish. तो यहाँ पर ऐसे लिखना तो सही रहेगा, SP of, SP of motorcycle, SP of the motorcycle for Ravish. तो Ravish के लिए जो एसपी होगा वो क्या होगा, तो एसपी का जो फॉर्मूला होता है आप पढ़े हुए हैं, क्या होता है, एसपी बराबर होता है CP into hundred minus loss percent, loss percent upon hundred. ऐसा पढ़े आप ना कि एसपी इक्वल टू होता है CP in bracket hundred minus loss percent upon hundred. इसी का यूज करके क्या क्या निकालेंगे हम, एसपी निकालेंगे, क्योंकि यहाँ पे बोला हुआ है कि Ravish जो है जब बेचते हैं Vineet को तो एट अ Loss बेचते हैं, 28% Loss वो बेच देते हैं वो, ठीक है। इसका मतलब कि एसपी निकलेगा इस तरीके से कि यहाँ पर रखेंगे सीपी और इन ब्रैकेट यूज करेंगे 100 minus loss percent upon hundred, तो ये निकलेगा सीपी, सॉरी एसपी निकलेगा Ravish के लिए, मतलब कि ये वाला एसपी निकल जाएगा। तो क्या होगा यहाँ पर सॉल्व करने पर, सीपी की वैल्यू हो जाएगी एक्स, 100 माइनस Loss करना है, मतलब कि 100 में से माइनस करना है 28%, मतलब कि 28 अपान 100। सॉल्व करेंगे मिलेगा आपको एक्स इंटू ये हो जाएगा 72, मतलब कि ये फाइनली इसको लिख सकते हैं इस तरीके से 72x अपान 100। तो इतना रुपीज जो क्या हो गया, ये एसपी निकल गया। यहाँ पर लिख सकते हैं हम लोग 72x अपान 100, ये हो गया है एसपी, किसके लिए, Ravish के लिए। और मैंने आपको बताया कि Ravish का जो एसपी होगा वही सीपी होगा Vineet के लिए, कि Vineet जो है खरीदेंगे तो Ravish का जो एसपी होगा उसी प्राइस पे ना खरीदेंगे, तो Vineet के लिए जो सीपी होगा, Vineet के लिए जो सीपी होगा वो यही होगा, मतलब कि seventy two x upon hundred. तो यहाँ पर आप लिख सकते हैं seventy two x upon hundred Vineet के लिए। लेकिन Vineet क्या करते हैं कि वो कुछ उसमें ओवरहेड एक्सपेंसेस यूज कर लेते हैं, मतलब कि सिक्सटीन हंड्रेड एटी रुपीज़ और स्पेंड कर देते हैं उस पर, उस मोटरसाइकिल पर, और उसको रिपेयर करवाते हैं। तो जब वो रिपेयर करवाएंगे तो उनका सीपी जो है वो seventy two x upon hundred नहीं रहेगा, बल्कि one thousand six hundred eighty rupees से बढ़ जाएगा। मतलब कि Vineet का जो अब सीपी हो जाएगा वो हो जाएगा plus one thousand six hundred eighty. ये पूरा ये सीपी हो गया अब Vineet का। तो अब यहाँ पे लिखेंगे कि SP of motorcycle for Ravish is equal to इतना आ गया। तो अब यहाँ पर जो मैंने यहाँ पर निकाला Vineet के लिए सीपी वो लिख लेते हैं। It implies यहाँ पे हो जाएगा CP of the motorcycle for Vineet, Vineet equal to जितना भी ये सीपी था, एसपी था वो Ravish के लिए, वो तो रहेगा ही रहेगा, इसमें प्लस कर देंगे ओवरहेड एक्सपेंसेस। अब ओवरहेड एक्सपेंसेस क्या कर रहे हैं वो, ओवरहेड में वो रिपेयर करवा रहे हैं, ओवरहेड एक्सपेंसेस, ठीक है। तो ये आपका आ जाएगा seventy two x upon hundred plus कर देंगे one thousand two hundred, sorry one thousand six hundred है, one thousand six hundred eighty rupees. ये टोटल हो जाएगा क्या, सीपी हो जाएगा उनके लिए। तो ये हम थोड़ा सा इरेज कर देते हैं। ओके, तो ये इतना रुपीस क्या हो गया, Vineet के लिए सीपी हो गया। अब Vineet जो है सेल करेंगे किसको, Rahul को। तो Rahul को जब सेल कर रहे हैं तो हम निकालेंगे अब एसपी किसका, Vineet का। तो Vineet का कॉस्ट प्राइस हमारा हो गया है seventy two x upon hundred plus one thousand six hundred eighty. यहाँ तक पहुंच गए। अब ध्यान दीजिए आगे क्या बोल रहा है, सोल्ड the, Vineet जो क्या कर रहे हैं रिपेयर करने के बाद सोल्ड कर, सेल कर दे रहे हैं किसको, मोटरसाइकिल टू Rahul. Rahul को सेल कर रहे हैं कितने में, thirteen thirty five thousand nine hundred ten rupees में, thereby making a profit of twelve point five percent. तो ट्वेल्व पॉइंट फाइव परसेंट का Profit पर जब बेचते हैं Rahul को, तो जो एसपी होती है Vineet का वह thirty five thousand nine hundred ten है, मतलब कि इसका एसपी दे दिया है, क्या दे दिया है, thirty five thousand nine hundred ten rupees. तो अब ध्यान दीजिएगा, यदि एसपी दे दिया है तो यहाँ से सीपी यदि हमें मालूम है Vineet का और Profit परसेंट मालूम है तो आप एसपी निकाल सकते हैं Vineet का, इसका यूज करके, है कि नहीं, मतलब फार्मूला जो हमारा है उसका यूज कर सकते हैं। तो it implies हम निकाल सकते हैं क्या, SP of, SP of the motorcycle for Vineet तो Vineet के लिए जो एसपी होगा वो हो जाएगा सीपी इंटू क्या होता है हंड्रेड प्लस गेन परसेंट या profit percent profit percent upon hundred. देखिए जब Profit होगा तो ऐड करते हैं ना, 12.5 परसेंट Profit वो बेचे हैं तो सीपी जो है वो क्या है, सीपी इतना है। सीपी को हम ये यूज कर लेंगे seventy two x upon hundred plus one thousand six hundred eighty in bracket ये हो जाएगा सीपी, और यहाँ पर यूज करेंगे Profit परसेंट का यूज करके तो ये हो जाएगा हंड्रेड प्लस ये 12.5 परसेंट यहाँ पे ऐड कर लेंगे तो 12 पॉइंट ये हो जाएगा फाइव अपान ये हो जाएगा हंड्रेड। ठीक है, तो हमने यहाँ पे कैलकुलेट कर लिया, ये हो गया क्या SP of motorcycle for Vineet, और यही वैल्यू जो है दे दिया है इतना thirty five thousand nine hundred ten, तो इसके बराबर हो जाएगा कहने का मतलब। तो इसलिए क्या हो जाएगा, इसको सॉल्व कर लेंगे तो हमारा मिल जाएगा seventy two x upon hundred plus one thousand six hundred eighty इतना मल्टीप्लाइड बाई यहाँ पर क्या हो जाएगा twelve hundred sorry one hundred twelve point five upon hundred हो जाएगा ये। तो इतना की वैल्यू जो है मिल गई हमें, यहाँ पर दिया हुआ है सीपी सॉरी एसपी दिया हुआ है किसका, Vineet का, जो क्वेश्चन में दिया हुआ है यहाँ पे thirty five thousand nine hundred ten, तो यहाँ पे यूज कर लेंगे thirty five thousand nine hundred ten. अब यहाँ इस क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे तो एक्स की वैल्यू निकलेगी, और ये एक्स निकलेगा वो क्या निकलेगा, वही निकलेगा जो पूछा हुआ है, cost price निकलेगा Ravish के लिए। तो इसको सॉल्व करते हैं अब, तो seventy two x upon hundred plus one thousand six hundred eighty is equal to, इसको जो ट्रांसपोज कर देंगे क्योंकि ये पूरा एक ही में है, इसको ट्रांसपोज करेंगे तो क्या मिलेगा, मिलेगा आपको थर्टी सॉरी ये मिल जाएगा आपको thirty five nine one zero multiplied by ये हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर देंगे और डिवाइड कर देंगे नीचे वाले से यहाँ पर one one two point five. हमें डेसिमल हटाएंगे तो ऊपर टेन से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, है ना, डेसिमल हटा देते हैं। तो डेसिमल यदि हम यहाँ पर इरेज करते हैं तो हमें ऊपर जो है टेन से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, मतलब एक जीरो और बढ़ाना पड़ेगा। अब यहाँ पे कैंसिल आउट करते हैं, देखिए फाइव से कटाते हैं, फाइव टू जा टेन, फाइव टू जा टेन, वन बचा ट्वेल्व हो गया, फाइव टू जा टेन, वन बचा टू बचा ट्वेंटी फाइव हो गया, फाइव हो जा ट्वेंटी फाइव। यहाँ से फाइव से कटाइए, फाइव टू जा टेन, फाइव टू जा टेन हो गया, तो ये डबल जीरो बच गया, टू हंड्रेड आ गया। और फाइव से कटाते हैं फिर से, फाइव फोर जा ट्वेंटी, फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, फिर फाइव से कटाते हैं, फाइव यहाँ पे फाइव फोर जा ट्वेंटी होता है, फोर्टी हो गया, फाइव नाइन जा फोर्टी फाइव, फाइव एट जा फोर्टी, कट गया पूरी तरह से। अब यहाँ नाइन एट जो है नाइन से नहीं कटेगा तो नाइन वन जा नाइन, इसे यहाँ कटाते हैं तो नाइन से कटेगा तो नाइन नाइन थ्री जा ट्वेंटी सेवन, नाइन थ्री जा ट्वेंटी सेवन हो जाएगा और यहाँ बचेगा three and five eight, eighty nine हो जाएगा और नाइन नाइन जा एट्टी वन होता है, फिर एट बचेगा एट्टी वन हो जाएगा, नाइन नाइन जा एट्टी वन, मतलब कि जीरो बचेगा यहाँ पे, मतलब ये इतना बचा और ये एट बचा, इन दोनों को मल्टीप्लाई कर लेते हैं तो एट जीरो जा जीरो, आठ नौ बहत्तर का दो सात बचा, एट नाइन जा seventy two, seventy two and seven, seventy nine का nine, seven carry over and eight two eight three जा twenty four, twenty four and seven thirty one, ये मिल गया इतना। मीन्स अब इतना बराबर हम निकाल लेंगे, इट इम्प्लाइज यहाँ पर अब निकाल लेंगे seventy two x upon hundred equal to, ये इसको ले जाकर के माइनस कर दीजिए इधर, तो क्या मिलेगा, यहाँ पर इसको ले जाकर माइनस करेंगे तो मिलेगा आपको, देखिए यहाँ three one nine two zero में से माइनस करना पड़ेगा वन सिक्स एट जीरो, क्या मिलेगा, जीरो मिलेगा, यहाँ ट्वेल्व में से एट जाएगा फोर मिलेगा, यहाँ पर एट बचा, एट में से सिक्स जाएगा टू बचेगा और यहाँ खत्म हो गया जीरो बचेगा, यहाँ बचेगा थ्री, तो इतना बचेगा, मतलब कि इसको ले जाकर माइनस कर लीजिए डायरेक्टली तो आपको मिलेगा, यहाँ पर लिख लेते हैं एक बार और, three one nine two zero में से माइनस करना पड़ेगा वन सिक्स एट जीरो और यहाँ पर इट इम्प्लाइज यहाँ मिल जाएगा seven two seventy two x upon hundred equal to, यहाँ माइनस करना मिलेगा ये वाला thirty thousand two hundred forty, thirty thousand two hundred forty. अब यहाँ पे एक्स की वैल्यू निकालना है, तो यहाँ पर एक्स की वैल्यू निकाल लेते हैं, हंड्रेड से मल्टीप्लाई करेंगे और सेवेंटी टू से डिवाइड करेंगे तो मिल जाएगा यहाँ पे three zero two four zero multiplied by hundred whole upon divide by seventy two. अब यहाँ पे कैसे लोड करते हैं, तो एट से कटाते हैं, एट नाइन जा सेवेंटी टू और एट से ऊपर कटाते हैं तो एट एट थ्री जा ट्वेंटी फोर, सिक्स बचा सिक्सटी टू हो जाएगा और सिक्सटी टू में एट से ले जाएंगे तो एट सेवन जा फिफ्टी सिक्स, फिफ्टी सिक्स फोर और टू सिक्स फोर जा सिक्सटी फोर हो गया, एट एट जा सिक्सटी फोर इतना आ जाएगा। फिर नाइन वन जा नाइन, यहाँ से कटाते हैं, नाइन थ्री जा ट्वेंटी सेवन, नाइन फोर जा ट्वेंटी सिक्स, नाइन फोर जा क्या हो जाएगा थर्टी सिक्स और वन बचा एटीन हो गया, नाइन टू जा एटीन और एक जीरो बचेगा, तो मतलब फोर टू जीरो आ गया यहाँ पे और ये डबल जीरो यहाँ भी है, मल्टीप्लाई कर देंगे तो मिल जाएगा आपको, ऊपर मिल जाएगा आपको फोर टू और ट्रिपल जीरो इतना रुपीस। ये जो आया है वो एक्स की वैल्यू निकल गया यहाँ पर, और एक्स क्या माना था हमने, cost price of the motorcycle for Ravish, और वही पूछा भी है find the cost price of the motorcycle for Ravish. तो हमारा जो एक्स बराबर निकला है ये फोर्टी टू थाउजेंड रुपीज़ ये आ चुका है। तो लिख सकते हैं यहाँ पर कि hence CP of motorcycle of motorcycle for Ravish equal to हो जाएगा फोर्टी टू थाउजेंड रुपीज़। यही आपका आंसर है। Okay, thank you so much for watching. Like और सब्सक्राइब कर दीजिएगा और दोस्तों को शेयर कर दीजिएगा ज़रूर। Thank you so much again, bye.